आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो solution पाओ। Download now.
Question is, a colored compound A reacts with dilute H2SO4 to produce a colorless gas B and colorless solution C. The reaction between B and the acidified K2Cr2O7 solution produces a green solution and a slightly yellowish precipitate D. The substance D burns in air to produce a gas E, which also can change the color of K2Cr2O7 solution. Question दिया गया है, when colorless solution C react with Pb3O4H plus, it acquires a violet red color due to formation of, यानी कि जो colourless solution है C वो जब रिएक्ट करता है Pb3O4 के साथ तो ये आ, क्या देता है, violet red colour देता है। ठीक है, तो जो violet red colour होता है ये किसके फॉर्मेशन के कारण होता है वो हमें बताना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम ए बी सी डी जो हमारे हैं वो देख लेते हैं रिएक्शन से। ठीक है, फिर देखते हैं आगे। तो देखो सबसे पहले बोला गया है colourless कंपाउंड है ए जो कि रिएक्ट करता है dilute H two S O four से। तो colourless, colourless sorry coloured compound है, नॉट colourless. तो जो कलर्ड कंपाउंड है एम एन एस लेते हैं हम, ठीक है, ये हमारा होता है रेड कलर का। ठीक है, जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं हम dilute H two S O four के साथ तो देखो ये हमें यहाँ पर देता है M N S O four और देता है ये हम यहाँ पर हमें एच टू एस गैस। ठीक है, अब देखो यहाँ पर जो बोला गया है कि प्रोड्यूस करता है colourless गैस बी को और colourless solution सी को, तो यहाँ पर जो ये हमारी एम एन एस ओ फोर है और जो ये बी है यानी कि एच टू एस जो है ये हमारी एच टू एस गैस ये भी हमारी colourless होती है। ठीक है, और जो M N S O four है ये भी हमारा colourless solution होता है। ठीक है, क्या होता है ये हमारा colourless solution होता है। ठीक है, अब देखो ये जो है ये तो था हमारा ए, एम एन एस जो था ए प्रोडक्ट था। ठीक है, ये है हमारा सी और ये है हमारा बी। अब आगे बोला गया है जो रिएक्शन जो है बिटवीन बी और acidified K two C R two O seven solution, तो एच टू एस की जब रिएक्शन करवाते हैं अपन किसके साथ में, एच टू एस की रिएक्शन करवाते हैं acidified K two C R two O seven के साथ। तो देखो जब यहाँ पे रिएक्शन होएगी K two C R two O seven और एच टू एस ओ फोर के साथ, ठीक है, तो यहाँ पर ये हमें क्या देगा, ये हमें देता है के टू एस ओ फोर, ठीक है, और देगा यहाँ पर हमें C R two S O four का होल थ्राइस और थ्री एस। ये जो है ये हमारा precipitate होता है, येलो precipitate हमें मिलेगा यहाँ पर।
ये हमारा येलोइश होता है, येलोइश पीपीटी होगा, ठीक है। और ये जो है ये हमारा ग्रीन कलर में होगा, ठीक है, ग्रीन कलर में solution होगा। तो देखो अब आगे क्या बोला गया है, अ, एक बार चेक करते हैं कि, अ, solution produces a green solution. तो देखो यहाँ पर हमें ग्रीन solution मिल रहा है, ठीक है, and slightly yellowish precipitate D. तो ये जो मिलता है ये हमें डी मिला है, जो ये सल्फर जो precipitate निकल रहा है ये हमारा येलोइश precipitate है, ये हमें, ये हमारा डी प्रोडक्ट है। अब आगे बोला गया है जो डी है वो बर्न होता है एयर की प्रेजेंस में और प्रोड्यूस करता है गैस ई को, ठीक है। तो डी जो है यानी कि थ्री एस जो है जब ये एयर की प्रेजेंस में यानी कि थ्री ओ टू से रिएक्ट करता है तो ये हमें क्या देता है, थ्री एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस देता है ये हमें, ठीक है। और ये जो गैस होती है ये हमारा क्या है, ये हमारा ई प्रोडक्ट है, ठीक है। अब आगे बोला गया which also can change the colour of K two C R two O seven solution. तो ये जो एस ओ टू है ये, अ, कलर चेंज कर देता है किसका, K two C R two O seven solution का, ठीक है। तो देखो कैसे करेगा, जब, अ, हम रिएक्ट करवाते हैं किसकी, एस ओ टू की, यहाँ पर एस ओ टू की हमने रिएक्शन करवाई किसके साथ में, K two C R two O seven, K two C R two O seven के साथ में और H two S O four के साथ में, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ये हमें देगा एक तो, तो देखो यहाँ पर ये हमें दे रहा है के टू एस ओ फोर और दे रहा है यहाँ पर C R two S O four का होल थ्राइस। तो देखो यहाँ पर इसका कलर जो होता है ग्रीन होता है, तो ये इसने बोला कि कलर चेंज कर देता है तो क्या आता है, ग्रीन कलर आता है, ठीक है, और एच टू ओ भी यहाँ पर होता है, ठीक है। अब आगे बोला गया व्हेन colourless solution सी, यानी कि सी क्या था, देखो यहाँ पर जो सी था हमारा एम एन एस ओ फोर, ठीक है। जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं अपन पी बी ओ थ्री और एच प्लस की प्रेजेंस में तो ये violet, अ, रेड कलर प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो ये जो violet red colour होता है ये किसके फॉर्मेशन के कारण बनता है, तो वो हमें बता। अब देखो अब हमें बोला था कि सी प्रोडक्ट की रिएक्शन करवानी है, तो देखो सी था हमारा एम एन एस ओ फोर, ठीक है। जब हमने इसकी रिएक्शन करवाई किसके साथ में, P B three O four और एच प्लस के, ठीक है। जब रिएक्शन हुई तो यहाँ पर हमें मिलता है two M N O four minus, ठीक है, two P B two plus और थर्टीन पी बी टू प्लस। यहाँ पे इसके दो कंपाउंड बनते हैं, ठीक है, अ, total fifteen P B, अ, टू प्लस बनते हैं यहाँ पे, ठीक है, और साथ में होता है ट्वेल्व एच टू, ठीक है, ट्वेल्व, अ, वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आएगा हमारा फाइव, ठीक है। तो और ये जो होता है हमारा, अ, M N O four minus, ये जो होता है ये हमारा, अ, violet red colour का होता है। कैसा होता है ये हमारा violet red colour का होता है। तो हमें क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि किसके कारण violet red colour होता है, तो वो होता है M N O four minus के कारण, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर, अ, हमारा कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट होगा, M N O four minus के कारण।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।